हेलो एवरीवन, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। तो अभी हम लोग DNA replication mechanism पढ़ेंगे और जो ये चीज़ पिछले वीडियो भी पढ़ चुके थे, लेकिन उसमें कुछ DNA replication में बाकी था, वो देखेंगे और फिर अच्छे से रिवाइज करेंगे। तो आइए देखते हैं। DNA replication में दो स्टेप थे जो हमने पहले ही बताया था। पहला स्टेप था अनवाइंडिंग, यानी डीएनए स्ट्रैंड को खोलना, क्योंकि डीएनए स्ट्रैंड डबल होता है। डीएनए जो होता है वो डबल स्ट्रैंड होता है, डबल स्ट्रैंड होता है तो उसको अनवाइंड करने के लिए, दोनों स्ट्रैंड को अलग करने के लिए, दोनों जो स्ट्रैंड है इनको अलग करने के लिए अनवाइंडिंग करते हैं। और दूसरे स्टेप में क्या करते हैं, फॉर्मेशन ऑफ न्यू चेन करते हैं। तो पहला स्टेप अनवाइंडिंग देखते हैं। तो अनवाइंडिंग में जैसे ये डीएनए का स्ट्रैंड हो गया, तो इसको दोनों स्ट्रैंड को अलग करने के लिए एंजाइम होता है, उसका नाम है हेलिकेज। जो हेलिकेज एंजाइम है वो डीएनए का स्ट्रैंड पे ऐसे नहीं कि कहीं भी जाकर बाइंड करेगा और अपना काम स्टार्ट कर देगा, ऐसा नहीं, कहीं भी जाकर बाइंड नहीं करेगा। हेलिकेज एंजाइम को बाइंड करने के लिए डीएनए स्ट्रैंड पे एक होता है ओरिसाइट। क्या होता है? ओआरआई साइट, जिसको बोलते हैं ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। क्या बोलते हैं? Origin of replication. प्रोकैरियोटिक में ये एक होता है, किसमें क्या एक होता है? ओआरआई साइट। और यूकैरियोटिक में ये बहुत सारे होते हैं, यानी मल्टीपल होते हैं यूकैरियोटिक में, लेकिन प्रोकैरियोटिक में एक होता है। जैसे मान लीजिए ओराई साइट यहाँ पे है, तो हेलिकेज यहाँ पे, यहाँ पे दो मॉलिक्यूल जाएगा हेलिकेज का और बाइंड कर कर दोनों स्ट्रैंड को अलग करना शुरू कर देगा। तो हेलिकेज एंजाइम को प्रमोट करने के लिए प्रोसेस को एक आता है कोफैक्टर, जिसका नाम है, क्या नाम है बोलिए? मैग्नीशियम। तो जैसे ही दोनों स्टार्ट हो गया अलग करना अब स्ट्रैंड को यहाँ पे, तो जैसे ही मान लीजिए यहाँ पे अलग किया, ऐसे अलग किया तो इधर से अलग करते जा रहा है, लेकिन क्या हुआ, जहाँ अलग हुआ तो दोनों बेस जो होते हैं कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री है तो फिर तो जुड़ सकते हैं ना। तो इस जो इस जो जो स्ट्रैंड है जुड़ने से बचाने के लिए क्या करते हैं हम लोग, क्या होता है इसमें, एक होता है सिंगल स्ट्रैंडेड बाइंडिंग प्रोटीन, ये दोनों स्ट्रैंड पर जा, जाकर जुड़ जाता है और जिससे इसको सिंगल स्ट्रैंड को स्टेबिलिटी पर प्रोवाइड करता है, जिसे सिंगल स्ट्रैंड दोबारा आपस में नहीं जुड़ते हैं और अनवाइंड हो जाते हैं। ओके, तो जैसे ही ये पूरा अनवाइंड हो गया तो जैसे ही आपने जैसे जूट का धागा देखा होगा, दो धागे को क्वाइल कर दीजिए और बीच में से यहाँ से ऐसे खींचिए तो क्या होगा, जो किनारे पे सुपर क्वाइलिंग हो जाएगा। सुपर क्वाइलिंग मतलब पूरा घुमावदार हो जाएगा और यहाँ पे टेंशन बढ़ जाएगा, टेंशन बढ़ेगा और सुपर क्वाइलिंग हो जाएगा। सुपर क्वाइलिंग हो जाएगा तो उससे क्या होगा, जो हेलिकेज एंजाइम की जो इफिशियंसी है वो घट जाएगा। घट जाएगा तो उसको पूरा हम हमको क्या करना है, हेलिकेज एंजाइम का काम क्या है कि पूरे दोनों डीएनए के स्ट्रैंड को, दोनों स्ट्रैंड को अलग करना, लेकिन अच्छे से नहीं हो पाएगा, इसका जो इफिशियंसी है काम करने का वो रुक जाएगा। तो उसके लिए क्या होता है, एंजाइम टोपोआइसोमेरेज, ये क्या करेगा, पहले इसका फंक्शन देख लेते हैं। तो इसका काम क्या है, इंडोन्यूक्लियस, इंडोन्यूक्लियस और एज वेल एज लाइगेज। तो अब हम लोग समझते हैं इंडोन्यूक्लियस क्या होता है। तो इंडोन्यूक्लियस होता है जैसे ये न्यूक्लिक एसिड हो गया, न्यूक्लिक एसिड में डीएनए आरएनए, तो डीएनए पढ़ रहे हैं ना मेनली, तो इंडो मतलब बीच में काटेगा, कहीं काटेगा मतलब डीएनए को कट करेगा बीच में तो उसको बोलते हैं इंडोन्यूक्लियस। अगर बाहर कट करता है तो उसको बोलते हैं एक्सोन्यूक्लियस। लाइगेज क्या होता है, दो डीएनए स्ट्रैंड को जोड़ने का काम करता है। डीएनए या बोलिए क्या बोलिए आरएनए, दोनों चीज़ को तो मतलब क्या बोल सकते हैं, न्यूक्लिक एसिड को सीधा बोलते हैं। तो लेकिन यार डीएनए के बारे में बात कर रहे हैं तो लाइगेज क्या करेगा, जोड़ने का काम करेगा। तो सुपर क्वाइलिंग और टेंशन हो चुका था, तो वो क्या करेगा, टोपोआइसोमरेज पहले जहाँ सुपर क्वाइलिंग हुआ है उसको कट करेगा। क्या करेगा? पहले कट करेगा तो टेंशन रिलीज हो जाएगा। तो जहाँ पे सुपर क्वाइलिंग हुआ है तो टोपोआइसोमरेज क्या करेगा? पहले कट करेगा जिससे टेंशन रिलीज हो जाएगा, और फिर डीएनए जो कट किया है फिर उसको जोड़ देगा। कौन? टोपोआइसोमरेज, क्योंकि दोनों काम करता है, इंडोन्यूक्लियेज भी काम करता है और लाइगेज का भी काम करता है। तो अब हम लोग आते हैं सेकेंड स्टेप पे, जो क्या है? फॉर्मेशन ऑफ न्यू चेन। तो फॉर्मेशन ऑफ न्यू चेन देखते हैं। तो फॉर्मेशन ऑफ न्यू चेन जो होगा पेरेंटल स्ट्रैंड पे वहाँ बनेगा, क्योंकि दोनों डीएनए स्ट्रैंड, डीएनए के दोनों स्ट्रैंड अलग हो चुके हैं। तो दूसरा स्टेप क्या होगा? Formation of new chain. तो formation of new chain always कैसे होता है? Five dash to third dash, ये हमेशा बनता है ऐसे ही ऑलवेज। तो जैसे ये, ये डीएनए स्ट्रैंड मान लीजिए क्या हुआ है, ये अनवाइंड हो गया है, खुल गया है, तो ये हो गया फाइव डैश से, मान लीजिए फाइव डैश से थ्री डैश, तो ये क्या हो जाएगा? कम्प्लीमेंट्री होता है, एंटी पैरेलल होता है, तो ये ऐसे हो जाएगा। तो इसमें, तो इसमें क्या होता है, बहुत सारे एंजाइम होते हैं जो प्रोकैरियोटिक में तीन होते हैं और यूकैरियोटिक में पांच होते हैं, लेकिन हमारे लेवल पे प्रोकैरियोटिक वाला स्टडी करना है। तो कौन-कौन है? डीएनए जो एंजाइम है, जो एंजाइम है DNA polymerase first, DNA polymerase first, उसके बाद सेकेंड और डीएनए पॉलीमरेज थर्ड। जो, तो जो DNA replication में मेन एंजाइम है वो कौन है? डीएनए पॉलीमरेज थर्ड, क्योंकि यही करता है जो नया न्यूक्लियोटाइड बनता है, जो नया न्यूक्लियोटाइड जुड़ता है डीएनए स्ट्रैंड पे, वह कहाँ पे जुड़ता है? थर्ड डैश एंड पे। डीएनए पॉलीमरेज को मेन एंजाइम बोलते हैं और इसका काम सिर्फ, सिर्फ इसको यही पता है कि जो नया न्यूक्लियोटाइड जुड़ेगा वो कहाँ जुड़ेगा, थर्ड डैश इंड पे। और जो दूसरा है, पहला जो है डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट, वो क्या करता है, जैसे यह जुड़ने के लिए आरएनए प्राइमर आता है, उसी की मदद से डीएनए पॉलीमरेज थर्ड जुड़ता है। तो उसको हटाने के लिए, क्योंकि वो आरएनए का पार्ट होता है, तो उसको हटाने के लिए डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट आता है। तो सेकेंड क्या करता है, सेकेंड क्या करता है, ये लीस्ट रिएक्टिव है और ये काम करता है जो मिस्टेक हो गया उसको प्रूफ रीडिंग की, कहीं मिस्टेक तो नहीं हुआ, उसको प्रूफ रीडिंग करने के लिए काम करता है। और ये लीस्ट रिएक्टिव होता है। तो मेनली जो क्वेश्चन जो पूछेगा किससे पूछेगा, डीएनए पॉलीमरेज थर्ड से और डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट से। तो आइए देखते हैं। तो जैसे ही डीएनए पॉलीमरेज थर्ड यहाँ पे स्ट्रैंड पे आया, थर्ड डैश इंड पे, इंड पे कहाँ पे आया, थर्ड डैश इंड पे, क्योंकि यूकैरियोटिक में, यूकैरियोटिक में, यूकैरियोटिक में जो रेप्लिकेशन होता है, जो डीएनए का रेप्लिकेशन होता है, वो कहाँ होता है, एस फेज में होता है। किस में होता है, एस फेज में। और ये पूरे डीएनए का होता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही जगह पर होगा, पूरे डीएनए में होगा। ओके, तो जैसे यहाँ न्यूक्लियोटाइड आया तो उसको सिर्फ पता है कि थर्ड एस इंड जो है बाइंड करना है, यहाँ पर न्यूक्लियोटाइड बनाना है, लेकिन ये कंफ्यूज होता है कहाँ बाइंड करे, यहाँ बाइंड करे, यहाँ बाइंड करे, यहाँ से स्टार्ट करे, कहाँ से स्टार्ट करे, इसको पता नहीं चलता है। तो उसके लिए आता है, कौन आता है, आरएनए प्राइमेज। तो आरएनए प्राइमेज यहाँ पे आएगा और जो, जो प्राइमेज होता है, सॉरी, जो प्राइमेज होता है वो आरएनए प्राइमर रिलीज करेगा। आरएनए प्राइमेज प्राइमर जो होता है मैक्सिमम दस बेस पेयर तक होता है। कितना दस, कितना बेस पेयर होता है मैक्सिमम, दस पेयर तक। तो यहाँ पे आरएनए प्राइमर आ गया। तो डीएनए पॉलीमरेज के लिए अटैच करने के लिए अब जगह मिल गया। और फिर यहाँ पे डीएनए पॉलीमरेज जो है क्या होगा, यहाँ पे बाइंड होगा और यहाँ पे, यहाँ पे न्यूक्लियोटाइड बनना शुरुआत हो जाएगा। तो ये हो गया फाइव डैश से थ्री डैश, क्योंकि ऑलवेज कैसे बनता है, जो स्ट्रैंड बनता है फाइव डैश से थ्री डैश, ये हो गया। तो अब इधर से देखेंगे तो न्यूक्लियोटाइड जो डीएनए पॉलीमरेज थर्ड है वो कहाँ बाइंड करना चाहेगा, थर्ड डैश एंड पे, बिल्कुल सही। तो यहाँ फिर वैसी हाल हो जाता है। तो फिर वहाँ पे कौन आता है, कौन आएगा, प्राइमेज आएगा। जो प्राइमेज आएगा, जैसे प्राइमेज यहाँ पर आया, प्राइमेज आया तो वहाँ प्राइमर रिलीज किया और फिर इसको पता चल गया अब यहाँ पर डीएनए पॉलीमरेज थर्ड बाइंड हुआ और डीएनए पॉलीमरेज थर्ड यहाँ बाइंड हुआ और यहाँ पे एक बन गया। ओके, तो फिर, फिर क्या हुआ, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे ख़त्म हो गया ना, कुछ इंड आ गया, तो फिर इधर जाएगा, तो फिर यहाँ पे आया कौन, प्राइमेज। फिर क्या बनाया, आरएनए प्राइमर बना। फिर यहाँ पे डीएनए पॉलीमरेज फिर से यहाँ पे, यहाँ पर आ गया, फिर यहाँ से यहाँ पर चेन बना। ये ऐसे काम बनते रहता है। तो ये जो है इसको बोलते हैं लैगिंग स्ट्रैंड, लैगिंग स्ट्रैंड या डिसकंटिन्यूअस, क्योंकि कंटिन्यूअस नहीं बन रहा है ना, छोड़ छोड़ के बन रहा है। और ये है जो लीडिंग है, ये क्या है, ये तो हो गया ना, इसे मिटा देना, कोई दिक्कत नहीं है, तो मिटा देते हैं। तो इसको बोलते हैं लीडिंग स्ट्रैंड। क्या बोलते हैं, लीडिंग स्ट्रैंड। और इसको कंटिन्यूअस भी बोलते हैं, कंटिन्यूअस बनते जा रहा है। तो ऐसा क्यों बनता है, क्योंकि, क्योंकि जैसे पता है कि नया न्यूक्लियोटाइड कहाँ बनेगा, थर्ड एसिड पे, तो यहाँ बना, तो इसके लिए तो क्योंकि इधर से बंद है, ये जो है मान लीजिए यहाँ पे है, तो इधर से इसको खुलते में खुला मिलते जा रहा है, इसीलिए ये कंटिन्यूअस बनते जा रहा है, क्योंकि छोर से स्टार्ट हुआ है ना, तो जाएगा तो कंटिन्यूअस बनेगा। लेकिन जो ये है, ये फर्क से, ये जो फर्क है इधर से स्टार्ट हुआ है, जैसे यहाँ से फिर ये बना, फिर यहाँ प्राइमर गया, प्राइमर यहाँ पे फिर से आरएनए प्राइमेज गया तो प्राइमर रिलीज किया, तो फिर यहाँ पे डीएनए पॉलीमरेज फिर बना यहाँ पे, फिर ऐसे ही काम करते गया। तो इसको स्ट्रैंड जो हो रहा है वो पूरा नहीं बन पा रहा है, क्योंकि अच्छे से ग्रो नहीं कर पा रहा है, खुल, खुला नहीं पाएगा, क्योंकि पहले कहाँ से बन रहा है, पहले एंड से स्टार्ट हुआ है ना। क्योंकि जैसे देखिए, जैसे आपने धागा जैसे ये हो गया, एक समझने के लिए एक और बनाते हैं यहाँ पे, देखिए ये हो गया, तो एक स्टार्ट की इधर से, ये हो गया five dash three dash five dash three dash, और ये वाला इधर से, तो जो यहाँ बनेगा तो इसके लिए तो क-, क-, ख़त्म हो गया ना, तो फिर, फिर आगे जाएगा प्राइमर, प्राइमेज, प्राइमेज जाएगा, फिर प्राइमर बनाया गया, फिर यहाँ से बनेगा स्ट्रैंड, तो ये डिसकंटिन्यूअस हो गया ना।
हो गया कि नहीं? तो ये समझिए, इसी में सबको दिक्कत होता है कि लैगिंग और लीडिंग स्ट्रैंड क्यों बनता है। फिर ये जो आया, जो न्यूक्लियोटाइड है, यहाँ जो न्यूक्लियोटाइड बना ना, डीएनए पॉलीमरेज, जो डीएनए पॉलीमरेज थर्ड है वो न्यूक्लियोटाइड बनाया, तो वो कहाँ से लेता है? तो लेता है न्यूक्लियोप्लाज्म से। न्यूक्लियोप्लाज्म से आता है न्यूक्लियोटाइड। तो न्यूक्लियोप्लाज्म में न्यूक्लियोटाइड कैसे होते हैं? ट्राइफॉस्फेट के रूप में, ट्राइफॉस्फेट के रूप में, जैसे D C T P, D A T P, deoxycytidine triphosphate. तो इससे ये न्यूक्लियोटाइड सबस्ट्रेट, सबस्ट्रेट का भी काम कर रहा है चेन बनाने के लिए, और ये एनर्जी का भी लिए, क्योंकि रिप्लिकेशन में एनर्जी चाहिए तो उसके लिए भी ये काम करता है। जो डी सी टी पी है, A T P, D A T P है, ये काम करता है। तो यहाँ डीएनए स्ट्रैंड बन गया, लीडिंग और लैगिंग स्ट्रैंड बन गया। तो जो लैगिंग स्ट्रैंड है उसको सबसे पहले किसने देखा था? ओकाजाकी ने। किसने खोजा था? ओकाजाकी। तो इन्हीं के नाम पे लैगिंग स्ट्रैंड का नाम पड़ गया ओकाजाकी फ्रैगमेंट। तो लीडिंग सॉरी लैगिंग स्ट्रैंड को क्या बोलते हैं? ओकाजाकी, ओका, ओकाजाकी फ्रैगमेंट। क्या बोलते हैं? ओकाजाकी फ्रैगमेंट। किसको बोलते हैं? लैगिंग स्ट्रैंड को। तो ये डीएनए स्ट्रैंड यहाँ भी बन गया, इधर भी बन गया, तो बन गया तो बीच में तो यहाँ पर जो प्राइमर है वो क्या है? आरएनए है, तो रह नहीं सकता। तो उसको हटाने के लिए कौन आता है? डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट। जो डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट आएगा, कंटिन्यूअस जो लीडिंग स्ट्रैंड बना उसमें तो सिर्फ एक ही रहेगा, तो इसको हटाएगा और यहाँ पे नया न्यूक्लियोटाइड चेन यहाँ पे बन जाएगा। फिर इसमें भी यही काम करेगा, तो इसके बीच में जो है ये वाला, जैसे यहाँ बना है ना, जैसे मान लीजिए यहाँ पर बना है एक, यहाँ पर बना है न्यूक्लियोटाइड चेन जो बना था पॉलीमरेज का, और यहाँ पर बना है, तो इसके बीच में क्या है? प्राइमर है, आरएनए प्राइमर। तो इसको हटाएगा डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट, और फिर जो दोनों एंड है सिरे को जोड़ने के लिए डीएनए कौन आएगा, सॉरी कौन आएगा, लाइगेस। इसको जोड़ देगा, लेकिन सिरों को मिलाने के लिए कौन आएगा, लाइगेस। तो इसमें जो लैगिंग स्ट्रैंड, इसमें बहुत सारे प्राइमर होंगे, क्योंकि देख रहे हैं ना, क्योंकि आप देख रहे हैं इसमें यहाँ बनेगा, फिर यहाँ पे प्राइमर आएगा, फिर जुड़ेगा, क्योंकि कट कट के बन रहा है, इसीलिए तो इसको नाम है डिसकंटिन्यूअस। तो ये आपको अच्छे समझ में आया? जैसे ई जो DNA replication है ई कोलाई में, ई कोलाई में बेस पेयर कितने होते हैं ये आपको याद रहना चाहिए, 4.6 point six into ten to the power six base pair होते हैं। कितने होते हैं? 4.6 point six into ten to the power six. E coli क्या है? बैक्टीरिया है, प्रोकैरियोटिक है ना डीएनए इसका। तो 4.6 point six into ten to the power six base pair होते हैं। और इसका जो रिप्लिकेशन होता है बहुत फास्ट होता है, मतलब 2000 बेस पेयर प्रति सेकेंड बनता है, ये इतना फास्ट होता है। और जैसे कोई मिस्टेक हो गया, प्रूफ रीडिंग के लिए कौन आता है? डीएनए पॉलीमरेज। प्रूफ रीडिंग के लिए कौन आता है? DNA polymerase second. ये फास्ट होता है, मिस्टेक होने के चांस कम है, लेकिन अगर कहीं मिस्टेक हो गया तो वहीं म्यूटेशन होने का कॉज होता है। तो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो देखिए, पहली बात है कि आप मुझ पर ट्रस्ट कीजिए, विश्वास कीजिए और आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो आपको अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.